भैंसखेड़ा गांव पहुंच चुके हैं हम और एक दिन की बारिश कितनी बड़ी तबाही यहां लेकर आई है। हमारे साथ यहीं गांव के बुजुर्गवार हैं। आ, कितना बड़ा नुकसान हुआ है इस बारिश में?
मैडम यदि इसमें आंका जाए तो मेरा डेढ़ लाख की इसमें लागत हो चुकी है।
हम्म, ये जो लबालब पानी तालाब दिख रहा है, क्या जमीन है आपकी?
जी हाँ, इसमें मेरी बारह एकड़ ज़मीन है मैम। और वेदना ये है कि मेरे बच्चों के लिए आगे भविष्य में खाने के लाना नहीं मिला। मैं कहाँ से क्या करूँ मैम? इतना जो हलाली डैम परसों से जो शासन के जवाबदार लोग कहते हैं वो गेट लगा देंगे, गेट लगा देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। गेट लगाने से पानी को आसमान में भगाएंगे क्या? वो उसे भी तो ज़मीन पे छोड़ेंगे मैम। और जो ज़मीन पे छोड़ेंगे तो नीचे वाले लोगों की तबाही होगी। और हम लोग शासन के, साहूकार के, दुनिया के कर्जदार बैठे हैं। और ये हलाली बांध हमारे लिए दर प्रति साल, हर एक दूसरे साल बाद हमारी फसल कर्ज करके लगाते हैं। और ये शासन के जवाबदार लोग हर साल हमें गुमराह करके, शब्द भेद करके हमारी फसल को डुबा देते हैं।
ये साल दर साल की कहानी है इन साठ गांवों में। इस बार की बारिश में ये हुआ कि घर भी तबाह हो गए, लेकिन खेत हर साल यही, जिस बार बारिश ज़्यादा होती है, ये लगातार आ, मैं कहूँ अगर कि 2006 से ये सिलसिला लगातार चल रहा है, बल्कि उसके पहले से भी, तो हर साल दो साल में ये स्थिति बनती है कि ये लोग धान की फसल बोते हैं और इस तरीके से बर्बाद हो जाती है। हमारे कैमरामैन बता पाएंगे आपको कि पूरा इलाका जो आप देख रहे हैं, जो तालाब दिखाई दे रहा है, ये असल में इन किसानों की फसलें हैं जो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी हैं।